कहते हैं कि भगवान श्री राम कणकण में मुझूद है लेकिन आज जम्मू में एक ऐसे स्थान पर मुझूद है जहां पर भगवान श्री राम का काला स्वरूप है और ये मंदिर एक नासिक में है और एक जम्मू में है और देट सो साल पुराना ये मंदिर है क्या इसका इत हास है वो आपको बताएंगे तो चलिए आपको अंदर लेकर चलते हैं नासिक के पंचवटी छेत्र में काला राम मंदिर है प्रभुश्री राम ने अपने 14 वर्ष के वनवास के समय में यहां कुछ वर्ष निवास किया था यहां पर कई राक्षसों ने कई रिशिमुनियों को लोगों को अपनी शक्तियों से भाईभीत कर रखा था जब प्रभुश्री राम वनवास के समय यहां है तब उन्होंने रिशिमुनियों के प्रात्रा को स्विकार करकर अपना काला रूप धारन किया यहां के जीव स्रिष प्रभु श्री राम चंद्र को काला राम मंदिर से भी जाना जाता है और एक ऐसा ही मंदिर जो नासिक की तरह जहाँ पर भगवान श्री राम का काला स्वरूप है वो जम्मू में भी मुझूद है और जम्मू शहर के बीचों बीच है मर्यादा पुर्शोतम श्री राम श्री हरी विष्णू के दस अफ़तारों में से साथवे अफ़तार थे बारा कलाओं के स्वामी श्री राम का जन्मलोग कल्यान के ले हुआ था श्री राम को हिंदु धर्म के महांतम देवताओं की श्रेणी में गिना जाता है। वे करुना, त्याग और समर्पन की स्वामी माने जाते हैं। उन्होंने विनम्रता, मर्यादा, धैरे और पराक्रम का सर्वश्रीष उधारंसंसाथ के सामने प्रस्तुत किया है। तमाम बादाओं को पार कर लंका पहुंचना, माता सीता को अपने राम दूत होने का विश्वास दिलाना, लंका को जलाकर भस्म कर देना, भगवान हनुमान के इनी गुनों के कारण उन्हें भगवान श्री राम का सबसे प्रियवी कहा जाता है। जब जब प्रित्वी पर पाप और अत्याचार बड़ा है, अधर्म ने धर्म पर वीजे पाने की कोशिश की है, तब तब भगवान विश्णु ने प्रित्वी पर अफ्तार लेकर अत्याचार का नाश कर धर्म की पुनर्स्थापना की है। भगवान शीव की महिमा अनन्त और अपार है, उनकी महिमा का गायन कोई नहीं कर सकता है, भगवान सदाशिव भोलेनात की महिमा का विस्तृत वर्नन शीव पुरान में मिलता है, भगवान शीव को महामृत्युन जई भी कहा गया है, इनकी महिमा से, इनकी कृपा से इमृत्य के समी पहुंचा व्यक्ति भी स्वस्त होकर जीवित हो उठता है महामरितुंजे मंत्र का जाप जो है इस प्रकार का जाप है जिसे भगवान शिव की विशेश्क्रिपा प्राप्त होती है शास्त्रों में इस मंत्र को कई कश्टों का निवारक बता गया है अगर आप चाहते ह हैं कि भगवान शिव की विशेश्क्रिपा प्राप्त हो महामरितुंजे के मंत्र के जाप के साथ शिवलिंग का जलब शेख भी करें तो भगवान के सावले स्वरूप का दर्शन करवाने का एक ही मकसद था आप भी खुद को धन्य महसूस करें और आपको भी भगवान रा आनी मंडी में